आज आपके सामने है class ninth English reader chapter number three the model millionaire part number two. Part number one का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मिल जाएगा। तो शुरू करते हैं सेकंड पार्ट को। ह्यूजी बूढ़े भिखारी को देखते हुए कहता है, बेचारा बूढ़ा इंसान कितना दुखी दिख रहा है। मुझे तो लगता है कि आप पेंटर्स के लिए इसका चेहरा ही इसका भाग्य है। मतलब ह्यूजी कहना चाहता है कि आप उसकी पेंटिंग इसलिए बना रहे हैं क्योंकि आप उसका चेहरा दुखी दिखता है। तो इस पर उसका दोस्त एलन ट्रेवर जवाब देता है, बिल्कुल सही कहा, आप नहीं चाहोगे कि एक तस्वीर में भिखारी खुश नजर आए, क्या आप ऐसा चाहते हो? इसके बाद ह्यूजी एक सोफे पर आरामदायक सीट पाने के बाद फिर से अपने दोस्त से पूछता है, यहाँ पर एक मॉडल को बैठे रहने के लिए कितना मिलता है? तो जवाब देता है उसका दोस्त, अ सीलिंग एन आवर, यानी एक घंटे का एक सीलिंग मिलता है। सीलिंग एक करेंसी है। इसके बाद फिर से वो पूछता है, एलन तुम्हें अपनी बनाई हुई तस्वीर का कितना मिल जाता है? एलन जवाब देता है कि मुझे करीबन टू थाउजेंड्स मिलती है। फिर ह्यूजी कहता है, क्या तुम्हें टू थाउजेंड पाउंड्स मिलते हैं? तो एलन जवाब देता है, नहीं, उसे गिनीज मिलती है। ये जितने भी पेंटर्स होते हैं, पोइट होते हैं या फिजिशियंस होते हैं, इन्हें गिनीज में करेंसी मिलती है। इसके बाद फिर ह्यूजी हंसते हुए कहता है, मुझे तो लगता है कि आप एक मॉडल को भी इस करेंसी में से कुछ प्रतिशत मिलना चाहिए, क्योंकि वो भी इतना ही मेहनत करते हैं जितना कि तुम। इस पर एलन जवाब देता है, ये बकवास, ये सब बकवास है। क्या तुमने वो परेशानी नहीं देखी है जब अकेले पेंट करते वक्त आती है? हम पूरे दिन खड़े खड़े एक लंबी सी पेंटिंग करते हैं और तुम कह, तुम तो सिर्फ बोल देते हो कि ये ठीक है। ऐसा कहना तुम्हारे लिए आसान है, पर मैं तुम्हें यकीन दिलाता हूँ कुछ पल ऐसे भी आते हैं जब हमारी शारीरिक क्षमता बहुत ज़्यादा लग जाती है एक कला को बनाने में। पर लेकिन हमें बात नहीं करनी चाहिए। मैं बहुत बिजी हूँ, अपनी सिगरेट जलाओ और थोड़ा शांत रहो। कुछ समय बाद वहाँ एक सर्वेंट आता है और एलन से जवाब कहता है कि आपसे एक फ्रेम मेकर आपके साथ बात करना चाहता है। इसके बाद वो ह्यूजी से कहता है, ह्यूजी तुम यहाँ से भागना मत, यहाँ से जाना मत, मैं अभी जाता हूँ और कुछ ही पल में वापस आ जाऊँगा। अब बूढ़ा व्यक्ति, वो बूढ़ा भिखारी एलन ट्रेवर के जाने के बाद उसका फ़ायदा उठाता है, यानी एलन ट्रेवर के एब्सेंस का फ़ायदा उठाते हुए एक पल के लिए एक वुड वुडन बेंच पर आराम करता है जो कि उसके पीछे रखी हुई थी। वो बड़ा ही दुखी और लाचार लग रहा था। ह्यूजी उसकी मदद करने से अपने आप को रोक नहीं पाया। उसने अपनी जेबों को टटोला कि उसके पास कितना मनी है। उसने पाया कि उसके पास एक सोवेरियन है और कुछ कोपर्स के कोइन है। बेचारा बूढ़ा इंसान, उसे लगा कि बेचारा बूढ़ा इंसान, मुझे तो लगता है कि इस सोवेरियन की ज़रूरत इसे ज़्यादा है, मुझसे ज़्यादा। पर लेकिन इसका मतलब है कि दो हफ्तों तक मुझे कोई हैंडसम नहीं मिलेगा। हैंडसम का मतलब है एक घुड़सवार जिसके पीछे एक गाड़ी बंधी हुई होती है, यानी घोड़ा गाड़ी मुझे नहीं मिलेगी दो हफ्तों तक। इसके बाद स्टूडियो से निकलते वक्त ह्यूजी उस बूढ़े भिखारी के हाथ में उस सोवेरियन को सरका देता है। उस बूढ़े व्यक्ति, उस बूढ़े व्यक्ति ने जब ये देखा तो वो थोड़ा हैरान हुआ। उसके मुरझाए हुए होठों पर एक हल्की सी मुस्कुराहट आ गई। उसने कहा, thank you, thank you sir. इसके बाद जब ट्रेवर अंदर आया तो ह्यूजी वहाँ से निकल गया। ह्यूजी निकलते वक्त उसके चेहरे पर एक हल्की सी शर्माहट थी जो उसने इस काम को किया था। उसने बाकी का दिन लोरा के साथ बिताया और साथ ही अपनी इस फिजूल खर्ची खर्ची पर लोरा से डांट भी खाई और फिर बाद में डांट भी खाई, यानी प्यारी डांट पड़ी उसे। उसके बाद वो पैदल अपने घर चलकर गया। रात के समय वो पैलेट क्लब में पहुँचा। वहाँ पर 11 बजे हुए थे। उसने पाया कि उसका दोस्त ट्रेवर वहीं पर बैठा हुआ एक स्मोकिंग रूम में रूम में होक और सेल्टर नाम की कुछ वाइन्स पी रहा है। जब एलन वहाँ, उसने एलन से पूछा कि क्या तुम्हारी तस्वीर अच्छे से ख़त्म बन चुकी है, और उसने फिर अपनी सिगरेट पी, मतलब अपनी सिगरेट पीते हुए एलन से पूछा क्या तुम्हारी जो पिक्चर है वो अच्छे से बनी? तो इस पर ट्रेवर जवाब देता है, अच्छे से बनी, अरे वो तो फ्रेम हो गई है, यानी ख़त्म भी हो चुकी है। By the boy by the by तुम्हें धीरे धीरे तुमने एक जीत हासिल करी है। वो कैसे? वो बूढ़ा व्यक्ति जो, वो बूढ़ा व्यक्ति है, वो बूढ़ा मॉडल जिसे तुमने देखा था, वो तुमसे बहुत ज़्यादा प्रभावित हुआ है। मैंने सब कुछ तुम्हारे बारे में उसको बताया कि तुम कौन हो, तुम कहाँ रहते हो, तुम्हारी इनकम क्या है और तुम्हारे क्या इरादे हैं। My dear Elon, ह्यूजी कहता है, my dear Elon, मुझे तो लगता है कि आज जब मैं घर पहुंचूँगा तो मैं अपने घर के बाहर उस भिखारी को पाऊंगा। बट ऑफ कोर्स मुझे तो लगता है कि तुम सिर्फ मजाक कर रहे हो, बेचारा बूढ़ा इंसान, काश मैं उसके लिए कुछ कर पाता। वो कितना दुखी और लाचार लग रहा था, कितना परेशान लग रहा था कि मुझे नहीं लगता कि कोई इतना भी ज़्यादा लाचार हो सकता है। मेरे पास घर पर एक कपड़ों का ढेर है, क्या तुम्हें लगता है कि वो कपड़े उसकी कुछ मदद कर पाएंगे? उसके फटे पुराने जो कपड़े हैं उनके चीथड़े उड़े पड़े हैं। इसके बाद ट्रेवर कहता है, but he look splendid in them, लेकिन वो फटे पुराने कपड़े में बड़ा ही दुखी लाचार नज़र आता है और मैं किसी भिखारी की तस्वीर एक फ्रॉक कोट पहने बिल्कुल भी नहीं बनाना चाहूँगा। तुम जिन्हें तुम रैक्स कहते हो, जिन्हें तुम फटे पुराने कपड़े कहते हो, मैं उन्हें कल्पना कहता हूँ। जिसे तुम गरीबी कहते हो वो मेरे लिए एक एक कला है, मेरे लिए एक तस्वीर बनाने की एक कला है। हालांकि मैं तुम्हें तुम्हारे इस ऑफ़र को, यानी इस कपड़े वाले ऑफ़र को उसको ज़रूर बताऊंगा। ह्यूजी कहता है, सीरियसली तुम पेंटर्स का जो दिल है वो होता ही नहीं है। तुम तो इस पर ट्रेवर जवाब देता है, एक कलाकार का दिल उसके सिर में होता है। साथ ही साथ ही वो जवाब देता है कि हमारा जो बिजनेस है वो है कि हम जिस तरीके से, जिस नज़रिए से दुनिया को देखते हैं, वैसा ही उस दुनिया को महसूस करते हैं, ना कि इसे मैं बदलते हैं और ना ही इसे जानने की कोशिश करते हैं। और मैंने उसे लोरा के बारे में बताया, sorry and now tell me how Laura is, कि मुझे बताओ कि लोरा कैसी है। उस बूढ़े व्यक्ति को उस लोरा के बारे में बहुत ज़्यादा दिलचस्पी हो रही थी, मतलब बूढ़े व्यक्ति को भी मैंने उस लोरा के, तुम्हारी जो पार्टनर है लोरा, उसके बारे में भी बताया। तो ह्यूजी कहता है कि ये मत कहना कि तुमने लोरा के बारे में उसको सब कुछ बताया। तो उसका फ्रेंड कहता है बिल्कुल मैंने बताया, वो मैंने तुम्हें उसे ये भी बताया कि एक बेरुखा कर्नल है उसका पिता और उसकी एक बेटी है लोरा, और तुम्हारे टेन थाउजेंड पाउंड्स के बारे में भी। ह्यूजी कहता है गुस्से में, लाल घुस, लाल और गुस्से के साथ, तुमने उस भिखारी को मेरी सारी प्राइवेट बातें बता दी, कैसे बता सकते हो सब? तो इस पर ट्रेवर एक मुस्कुराते हुए जवाब देता है कि वो ओल्ड बैगर जिसे वो ओल्ड बैगर जिसे तुम भिखारी समझ रहे हो, वो और कहीं कोई नहीं, इस यूरोप का सबसे अमीर आदमी है। वो चाहे तो कल ही बिना अपने अकाउंट से पैसा निकाले पूरे लंदन को खरीद सकता है। हर शहर में उसका एक घर है, सुनहरी प्लेटों में, सोने की प्लेटों में वो डिनर करता है और वो रसिया को युद्ध पर जाने से भी रोक सकता है जब वो चाहे। तो ह्यूजी हैरान होते हुए कहता है तुम्हारा कहने का क्या मतलब है? तो ट्रेवर कहता है मैं ये कहना चाहता हूँ वो बूढ़ा व्यक्ति जिसे तुमने आज देखा था मेरे स्टूडियो में, वो और कोई नहीं बैरन हसबर्ग है। बैरन हसबर्ग जो कि मेरा एक बहुत पुराना और एक महान दोस्त है, वो मेरी सारी तस्वीर खरीदता है और उनको सारी तस्वीरें और बहुत सी चीज़ों को खरीदता है। और उसने मुझे एक महीने पहले एक कमीशन भी दिया था, मतलब कुछ पैसे दिए थे कि जिससे कि एक भिखारी के रूप में मैं उसकी पेंटिंग कर सकूं। मैं कह सकता हूं कि मैंने एक अच्छी तस्वीर बनाई है उसके उन पुराने कपड़ों में, और शायद ये मैं कह सकता हूं कि वो जो पुराने कपड़े हैं वो मेरे हैं, मैं उन्हें स्पेन से उन पुराने कपड़ों को स्पेन से लेकर आया था। ह्यूजी कहता है बैरन हसबर्ग, हे भगवान, मैंने उसे एक सोवेरियन दिया। ऐसा सोचते ही वो अपनी चेयर में दुखी दुखी वाले भाव में डूब जाता है। तो उसका दोस्त ट्रेवर चिल्लाते हुए कहता है तुमने उसे एक सोवेरियन दे दिया, और ऐसा करते हुए उसका दोस्त उस पर हंसने लगता है। माय डियर बॉय, मुझे नहीं लगता कि अब तुम उसे फिर से देख पाओगे। एलन कहता है मुझे, सॉरी ह्यूजी कहता है एलन से, एलन मुझे तुम्हें तुम्हें मुझे इस बारे में पहले ही बता देना चाहिए था। अगर तुम मुझे पहले ही इस बारे में बता दे देते तो मैं ऐसी बेवकूफ़ी नहीं करता। तो ट्रेवर कहता है मेरे प्यारे दोस्त ह्यूजी, मैं कहाँ से बताऊँ।
It never enter my mind कि मेरे दिमाग में ये कभी नहीं आया, मेरे दिमाग में ये आया ही नहीं था कि तुम इस तरीके से लापरवाही तरीके से किसी को भी पैसा बांटते रहते हो। अगर तुमने किसी मॉडल को किस किया होता तो मैं इस पर विश्वास कर सकता था, पर लेकिन तुमने एक भद्दे से इंसान को, एक भद्दे से दिखने वाले एक इंसान को एक सोवेरियन दे दिया। बाय जोव, बाय गॉड मतलब। Beside the fact is that, fact तो ये था कि मैंने आज किसी को भी अपने घर पर आने की उम्मीद नहीं थी, मुझे उम्मीद नहीं थी कि मेरे घर पर कोई आएगा, पर जब तुम आए तो मैं नहीं जानता था कि होसबर्ग ये चाहेंगे कि वो अपना नाम यहाँ पर बताए या नहीं, मतलब होन्सबर्ग ये नहीं चाहेंगे कि वो अपना नाम बताए क्योंकि वो उस समय पूरी ड्रेस में नहीं थे। ह्यूजी कहता है कि वो होरन बस हर्सबर्ग मुझे एक डफर समझ रहे होंगे, मुझे बेवकूफ़ समझ रहे होंगे। तो इस पर उसका दोस्त जवाब देता है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, अरे वो तो बहुत ज़्यादा खुश था, वो हँसते मुस्कुराते हुए अपने हँसते मुस्कुराते हुए तुम्हारे बारे में पूछ रहा था, अपने बुजुर्ग हाथों को, अपने झूरी पड़े पड़े हुए हाथों को रगड़ रहा था बार बार, उत्सुकता से तुम्हारे बारे में जान रहा था। मैं उस समय ये नहीं जान पा रहा था कि वो तुम्हारे बारे में जानकारी लेने में इतना इंटरेस्ट क्यों है, पर लेकिन मैं ये कह सकता हूँ तुम्हारे दिया हुआ सोवेरियन वो ज़रूर तुम पर इंटरेस्ट करे, इन्वेस्ट करेगा। हर छः महीने बाद तुम्हें उस सोवेरियन का कुछ हिस्सा तुम्हें इंटरेस्ट के रूप में दे देगा और उसके पास एक स्टोरी भी होगी डिनर के समय किसी को बताने के लिए। फिर ह्यूजी कहता है अरे मैं तो कितना अनलकी डेविल हूँ, एक शैतान हूँ, अनलकी हूँ, सबसे बेस्ट थिंग अब यही होगा कि मैं अपने घर जाऊँ और अपने बेड पर आराम करूँ। माय डियर एलन, तुम्हें, तुम इस बारे में किसी को मत बताना, अगर ऐसा तुम करते हो तो मैं गलियों में अपना चेहरा नहीं दिखा पाऊंगा। फिर इसका दोस्त कहता है नॉनसेंस, बकवास है ये सब, तुमने तो एक महान कार्य किया है, तुमने तो अपना परोपकारी काम, अपने आप को परोपकार दिखाया है। परोपकार यानी देख फेलेंथ्रोपिक वो होता है जो दूसरों पर उपकार करता है, ठीक है, दूसरों की भलाई करता है। तो तुमने एक तो एक बहुत ही बड़ा भलाई वाला काम किया है, तुम इससे भागो मत। चलो एक और सिगरेट पियो और हम, हम लोरा के बारे में बात करेंगे जिसे तुम बहुत ज़्यादा पसंद करते हो। ह्यूजी लेकिन अपने दोस्त की इस बात पर रुका नहीं, वो वहाँ से चला गया। वो बड़ा ही दुखी महसूस कर रहा था और वहीं पर उसका दोस्त उसके पीछे पीछे हंस रहा था जब वो चला गया। अगली सुबह जब वो ब्रेकफास्ट कर रहा था, एक सर्वेंट उसके पास आया एक कार्ड लेकर। उस पर लिखा हुआ था Monsieur Gustave Naudin on the behalf of mile Baron Hausberg, कि बैरोन हर्सबर्ग की तरफ से कोई व्यक्ति आया है।
तो ह्यूजी अपने आप से कहता है, मुझे तो लगता है कि ये मुझसे माफ़ी मंगवाने के लिए यहाँ पर आए हैं। तो उसने अपने सर्वेंट से कहा कि जाओ उस विजिटर को यहाँ पर लेकर आओ जो मुझसे मिलने के लिए आया था। एक बूढ़ा इंसान जिसने सुनहरे चश्मे पहने हुए थे, ग्रे हेयर थे, वो अपने उसके कमरे में आया और कहा, एक फ्रेंच एसेंट में, मतलब फ्रेंच भाषा में कहा, have I the honour of addressing monsieur Erskine, क्या मैं यहाँ पर मोन्सियर एस्किन के सम्मान में खड़ा हूँ? तो यहाँ पर ह्यूजी भी झुककर उसको प्रणाम करता है। फिर वो बूढ़ा व्यक्ति कहता है कि मैं बैरन हंसबर्ग की तरफ से आया हूँ, द बैरन. इतने में ही कुछ बोलने वाला होता है, तभी ह्यूजी बीच में बोल देता है कि मुझे माफ़ कीजिए सर, क्या मेरी तरफ से आप उनसे माफ़ी मांग लेंगे, क्या मेरा माफ़ी का प्रस्ताव उन तक भेज देंगे कि जो भी मैंने किया। वो बूढ़ा व्यक्ति एक मुस्कुराहट के साथ कहता है, अपनी बात को आगे रखते हुए कहता है कि बैरन ने मुझे आदेश दिया है कि आपको ये लेटर दूँ, और ये लेटर सील्ड था, ये एनवलप सील्ड था। इसके बाद उस लेटर के बाहर लिखा हुआ था, a wedding present to Hughie Erskine and Laura Martin, कि एक शादी का तोहफा ह्यूज अर्स्किन से के लिए और लोरा मार्टन के लिए, एक भिखारी की तरफ से, और उसके अंदर एक चेक था टेन थाउजेंड पाउंड्स का। जब ह्यूजी और लोरा की शादी हुई तो उस समय उसका दोस्त एलन ट्रेवर वहाँ पर उस शादी में बेस्ट मैन का उसने रोल निभाया और बैरन हर्सबर्ग ने उस वेडिंग ब्रेकफास्ट के समय स्पीच दी। अब यहाँ पर एक लास्ट लाइन है, million millionaire models remark Alan are rare enough but by Jove model millionaire are rare still. यानी एलन के द्वारा किए गए कहे गए ये वर्ड्स थे जिसमें लिखा कि जो मिलियनर्स होती हैं वो बहुत ही कम मॉडल्स, ऐसे बहुत से कम लोग हैं जो मिलियनर हो और मॉडल भी हो, लेकिन इनसे ज़्यादा कमी तो उनकी है, उन लोगों की है जो मॉडल होने के बाद भी मिलियनर है। मतलब लास्ट लाइन का कहने का मतलब ये है, एक अमीर आदमी एक मॉडल के रूप में कम दिखाई देते हैं, वैसे ही एक मॉडल एक मिलियनर के रूप में उससे भी ज़्यादा कम दिखाई देते हैं। ये चैप्टर हमारे यहीं पे ख़त्म हुआ। वीडियो कैसी लगी इस बारे में कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.